श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए 28 मार्च को सोमवार के दिन पाप मोचनी एकादशी है। ये एकादशी चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी है। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा करने से सभी पाप संकट दूर हो जाते हैं। ये व्रत करने से देवलोक की अप्सराओं को पिशाच योनि से मुक्ति मिली थी। इसीलिए आज के दिन केवल 11 काले तिल से आपको ऐसे Achuk upay करने हैं जो आपके जीवन से संकटों को दूर करेंगे। पूज्य गुरुदेव की कथा सुन करके समझ करके प्रयास करते हैं कि आप तक उनके दिव्य उपाय बिल्कुल सरल विधि से, सरल तरीके से पहुंचाए जाएं ताकि आप उन उपायों को कर पाएं। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और कमेंट में हमेशा की तरह श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ज़रूर लिखें। देखिए, एकादशी जो तिथि होती है वो भगवान विष्णु को समर्पित होती है और सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित होता है। तो सोमवार की एकादशी पर हमें काले तिल से भगवान शिव और भगवान विष्णु दोनों को ही प्रसन्न करना है। ध्यान रखिए, जो काले तिल होते हैं वो आपके जीवन से पितृ दोष को भी दूर करते हैं। साथ ही साथ शनि देव को भी काले तिल अत्यधिक प्रिय है, इसीलिए इन काले तिल से आपको उपाय करना है। सबसे पहले अगर आप जब भी स्नान करते हैं एकादशी वाले दिन, नहाने वाले पानी में एक चुटकी हल्दी डालें और स्नान करें। आज के दिन पीले वस्त्र ही आपको धारण करना चाहिए। आप आपके घर में एक चौखट पर आपको पीला वस्त्र या लाल वस्त्र बिछा दें और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की फोटो रखें और उनके सामने एक घी का दीपक प्रज्वलित करें। ध्यान रखें, आज के दिन आपको कुछ ना कुछ भगवान विष्णु को भोग लगाना चाहिए। हो सके तो पीले मिष्ठान का भोग लगाएं, पीले मिष्ठान नहीं है तो गुड़ का भी भोग आप लगा सकते हैं। सबसे पहले भगवान विष्णु को हल्दी से तिलक करें, माता लक्ष्मी को हल्दी और कुमकुम दोनों से आपको तिलक करना है। अब आपको काले तिल के 11 दाने लेना है और एक जल का पात्र लेना है। ध्यान रखिए, जल का पात्र आप तांबे का भी ले सकते हैं। उसके अंदर आपको जल भरना है और उसके अंदर आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करते हुए काले तिल के आपको 11 दाने डालना है। हर एक काले तिल पर आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करना है। ध्यान रखिए, एकादशी के दिन चावल का उपयोग नहीं किया जाता। साथ ही साथ जो आप भगवान विष्णु को भोग लगाएंगे उसके अंदर आपको तुलसी दल अवश्य ही मिलाना चाहिए। अब आपको क्या करना है, वहीं पर बैठ करके विष्णु सहस्त्र नाम का अगर आपको पाठ आता है तो वो करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय की 108 बार जाप करें। ओम महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का भी 108 बार जाप करें। साथ ही साथ भगवान विष्णु की चालीसा का पाठ कर सके तो करना चाहिए और आपको अंत में आरती करना है। ध्यान रखिए, व्रत करें या ना करें, ये उपाय तो आपको ज़रूर करना चाहिए। काले तिल आपके जीवन से संकटों को दूर करते हैं। अब आपको क्या करना है कि ये जो जल का पात्र है ये भगवान शिव के मंदिर में लेकर के जाना है। ध्यान रखिए, भगवान शिव के मंदिर में आप कभी भी जा सकते हैं, सुबह से लेकर के रात तक कभी भी जा सकते हैं। हो सके तो प्रदोष काल के समय जाए। प्रदोष काल यानी कि सूर्यास्त से 45 मिनट पूर्व और सूर्यास्त के 45 मिनट बाद तक, ये डेढ़ घंटे का जो समय रहता है, इस दौरान अगर आप मंदिर में जाते हैं तो सर्वोत्तम होता है। और ध्यान रखें, हो सके तो मंदिर में ही जाएं, घर पे ये उपाय न करें, क्योंकि मंदिर में जो शिवलिंग रहते हैं वो प्राण प्रतिष्ठित रहते हैं।
और उनका जो तेज रहता है वो हमारे जीवन से विघ्नों को दूर करने में सक्षम रहता है। सबसे पहले भगवान शिव को प्रणाम करें और उसके बाद ये जल का पात्र आप भगवान शिव के ऊपर डालें। ओम नमः शिवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए आपको ये जल चढ़ा देना है। ध्यान रखें, जैसे ही काले तिल भगवान शिव के शिवलिंग को स्पर्श होंगे वैसे ही आपके जीवन से कष्ट बाधाएं सब दूर होगी। बहुत ही Achuk upay है। वहीं पर बैठ करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय का 108 बार जप करना है और आपके जीवन में जो भी संकट आ रहे हैं, विघ्न आ रहे हैं, उन्हें दूर करने की महादेव से आपको प्रार्थना करना है। बड़ा ही आसान उपाय है, बड़ा ही Achuk upay है। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी मत करना। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। पूज्य श्री पंडित Pradeep ji mishra से जुड़ने के लिए प्ले स्टोर से सनातन शक्ति ऐप डाउनलोड करें। इस ऐप में आपको प्रदीप जी की लाइव कथा, प्रदीप जी द्वारा बताए गए उपाय, हिंदू कैलेंडर, शुभ मुहूर्त, Pradeep ji mishra की कथा की जानकारी, वास्तुशास्त्र, सभी जानकारी एक ही ऐप में आपको मिल जाएगी। इसलिए इस ऐप को ज़्यादा से ज़्यादा डाउनलोड करें और शेयर।